हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Eri और आप देख रहे हैं Eri in Germany. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Germany में फ्री में पढ़ाई कैसे की जा सकती है। तो अभी तक आपने मेरी सारी वीडियो में देखा होगा कि मैं ऐसे ज़ोर ज़ोर से बार बार बोलती रहती हूँ कि Germany में फ्री में पढ़ नहीं सकते हैं, आपके पास पैसे होने चाहिए। बट आज की जो ये वीडियो है ये scholarships के ऊपर है। तो अगर कोई आप स्कॉलरशिप ले लेते हो आने से पहले या फिर यहाँ पे आने के बाद, तो आपकी पढ़ाई फ्री में हो सकती है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास अगर स्कॉलरशिप आपको नहीं मिली है एंड आप Germany आना चाहते हो तो आपको पैसे अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आपको उस केस में पैसे अरेंज करने होंगे, because अभी मैं आपके सामने दिखाती हूँ कि जो यहाँ की स्टूडेंट वीज़ा की चेकलिस्ट है जो Indian students को फॉलो करनी रहती है वीज़ा अप्लाई करने के लिए, उसमें क्लियरली मेंशन्ड है कि आपके पास फिनेंशियल मीन्स प्रूफ करने के लिए सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। तो इसी के साथ हम अपने पहले पॉइंट के ऊपर चलते हैं जो कि है ऑब्लिगेशन लेटर। अगर कोई आपका रिश्तेदार या फ्रेंड Germany में रहता है एंड वो आपको सपोर्ट करने के लिए, स्पॉन्सर करने के लिए रेडी है, वो एक ऑब्लिगेशन लेटर आपके लिए भेजता है, then आप वो लेटर यूज़ कर सकते हैं एंड then आपको ब्लॉक अकाउंट नहीं ओपन कराना होगा उस केस में, क्योंकि ऑलरेडी आपका यहाँ पे फाइनेंशियल एक सोर्स है जो आपकी टेक केयर कर सकता है, आप उसके साथ रह सकते हैं, वो आपके खाने पीने का ध्यान रख सकता है। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग आपकी कवर्ड हो गई। बस एक छोटी सी फीस जो मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ में लगती है वो है सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन, तो वो मिनिमल सी है, वो आपको देनी पड़ेगी। तो ये हमारा पहला पॉइंट है। इस वीडियो का दूसरा पॉइंट जो है वो काफ़ी वास्ट है, क्योंकि इसमें मैं सारी स्कॉलरशिप डिस्कस करने वाली हूँ। नेम तो कुछ मैं अभी करूँगी आपको, बाकी आप पूरी लिस्ट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रही हूँ, वहाँ पे जाके आप मेरे ब्लॉग पे सारी लिस्ट देख सकते हैं स्कॉलरशिप की, जो कि आपको इंडिविजुअली चेक करनी होगी कि आपके लिए कौन सी वैलिड है। Then आपको उसकी एप्लीकेशन डेडलाइन याद रखनी है ताकि उसे आप टाइमली अप्लाई कर सकें। जर्मन स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करने के लिए आपको अपने फिनेंशियल प्रूफ नहीं दिखाने होंगे, ब्लॉक अकाउंट के लिए 11,208 यूरो इकट्ठा नहीं करने होंगे अगर आपके पास ऑलरेडी एक सर्टिफिकेट है आपके स्टाइपेंड का या फिर स्कॉलरशिप का, जो कि आपको क्लियरली बताएगा कि आपको इतनी इतनी स्कॉलरशिप दी जाएगी हर महीने। Then उससे जर्मन गवर्नमेंट ऐसी टेंशन फ्री रह सकती है कि अगर आप यहाँ पे पढ़ने आ रहे हो तो आप उसका अपना कॉस्ट ऑफ लिविंग मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि आपको ऑलरेडी स्कॉलरशिप या स्टाइपेंड मिलेगा Germany जाकर। तो स्कॉलरशिप के लिए आप नॉर्मल गूगल सर्च भी कर सकते हैं कि Germany में कौन-कौन सी scholarships अवेलेबल है, बट कुछ-कुछ मैं आपको यहाँ पे शेयर करके बताती हूँ। पहले हम स्टार्ट करते हैं कुछ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप से, फिर उसके बाद हम जाएंगे यूनिवर्सिटी स्पेसिफिक स्कॉलरशिप पे, एंड then बीच में एक प्राइवेट स्कॉलरशिप भी मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो जब गवर्नमेंट स्कॉलरशिप की बात कर रहे हैं तो जो इसके लिए वेबसाइट आपको देखनी है वो है DAAD, D A A D, जिसको कि आप अपने यूनिवर्सिटीज़ फ़िल्टर करने के लिए यूज़ करते हैं, उसी वेबसाइट पे आपको स्कॉलरशिप का डेटाबेस भी मिलेगा। आप बैचलर्स के लिए स्कॉलरशिप ढूंढ रहे हो, मास्टर्स के लिए ढूंढ रहे हो या फिर पीएचडी के लिए ढूंढ रहे हो, सब अलग अलग टाइप की स्कॉलरशिप का डेटाबेस है। वहाँ पे जाके आपको ड्रॉप डाउन फिल्टर का यूज़ करके अपनी स्कॉलरशिप देखनी होगी। एक जब आप पर्टिकुलर कोई स्कॉलरशिप देखते हो जो आपके लिए सूटेबल है, उसको जब आप ओपन करोगे उसमें क्लियरली सारी चीज़ें मेंशन्ड है कि इसकी एप्लीकेशन डेडलाइन क्या है, इसके एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट्स क्या है एंड आपको ये कब तक सबमिट करनी है ये सारी चीज़ें। तो मोस्ट ऑफ द चीज़ें तो कॉमन है जो आपको एडमिशन के लिए चाहिए, जैसे कि वो आपके ट्रांसक्रिप्ट हो गए, आपका लैंग्वेज सर्टिफिकेट हो गया जैसे आइल्स हो गया या फिर जर्मन का हो गया, देन आपका motivation letter, letter of recommendation, बाकी आपका सैम्पल ऑफ वर्क जो कि डिफर करता है स्कॉलरशिप टू स्कॉलरशिप और सबकी डेडलाइन भी है। कुछ स्कॉलरशिप साल में एक बार ही ओपन होती है, कुछ साल में दो बार ओपन होती है। तो अगर आप कोई ऐसे डेटाबेस पे जाके DAAD के जब चेक कर रहे हो और आप देख रहे हो कि उसकी डेडलाइन फॉर एग्जांपल फरवरी 2023 थी, तो वो तो चला गया, बट आप अगले साल के लिए ये ध्यान रख सकते हैं कि अगर आप अगले साल अप्लाई करने वाले हैं तो नेक्स्ट ईयर की भी डेट उसी के आसपास आएगी। तो आपको फेब 2024 के पहले सारी चीज़ें रेडी रखनी है एंड आपको बस ये चीज़ कुछ ध्यान देनी होगी अप्लाई करते टाइम। कई बार कुछ स्कॉलरशिप में ये फैसिलिटी है कि उससे आप यहाँ पे Germany आने से पहले ही अप्लाई कर सकते हैं और कुछ कुछ स्कॉलरशिप ऐसी हैं जो आपको यहाँ पे आके अप्लाई करनी है। तो इसका मतलब है कि जिसमें आपको यहाँ आके अप्लाई करनी है उसके लिए आपको पहले से ही अपने फाइनेंसेस अरेंज करने हैं एंड देन उसको आप सेव कर सकते हैं। यहाँ पे जब आपकी स्कॉलरशिप आएगी तो उसको यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ आपने सेकंड चीज़ काफ़ी कॉमन सुनी होगी, वो है इरास्मस स्टूडेंट। तो इरास्मस स्टूडेंट जब मैंने पढ़ना स्टार्ट किया तो वो एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि किसी भी नेशनैलिटी का स्टूडेंट, इंटरनेशनल स्टूडेंट अगर यूरोप में पढ़ रहा है तो ऐसा एक नेटवर्क है कंट्रीज़ का, 33 कंट्रीज़ या फिर थोड़ा उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो अगर आप यूरोप के किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो इन पार्टनर्ड कंट्रीज़ में, जब आप यहाँ पे अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते हो तो आगे नेक्स्ट ईयर के लिए आप इरास्मस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको ये अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप दूसरी कंट्री में जाके पढ़ाई कर सकते हैं उस पार्टनर्ड कंट्री के नेटवर्क में। मतलब आपकी यूनिवर्सिटी चेंज हो जाएगी, आप उस यूनिवर्सिटी में अपना सेकेंड ईयर कर रहे होगे एंड इस इरास्मस प्रोग्राम में आपको स्कॉलरशिप दी जाती है। तो आपको मंथली स्टाइपेंड मिलता है जिससे आप अपनी कॉस्ट ऑफ लिविंग मेंटेन करते हैं एंड जो भी डिफरेंस होता है ट्यूशन फीस में वो भी शायद कवर होता है। डिपेंड करता है कि आप किसी high cost of living university या सिटी से लो कॉस्ट ऑफ लिविंग में जा रहे हो या फिर लो टू हाई में जा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आपका जर्मन यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं होता है एंड आपने किसी और यूरोपियन कंट्री में एडमिशन ले लिया, जैसे मान लेते हैं फ्रांस में ले लिया, तो फ्रांस में आपने एक साल पढ़ाई की और आपने एरास्मस के लिए जो इनका मोबिलिटी प्रोग्राम है उसमें अप्लाई करना स्टार्ट किया। तो जब आप अप्लाई करोगे नेक्स्ट ईयर के लिए, आप डालोगे, अब जब अप्लाई करते टाइम कि आपको किस कंट्री में जाके पढ़ना है, तो आप अगर Germany आना चाहते हो आप Germany डालते हो, आप स्पेन जाना चाहते हो आप तो स्पेन डालते हो, इटली जाना चाहते हो वहाँ डालते हो, नॉर्वे जाना चाहते हो तो नॉर्वे डालोगे। बट जो आपका स्टाइपेंड होगा वो डिफर करेगा सिटी टू सिटी। जैसे नॉर्वे में कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा स्टाइपेंड मिलेगा। सो, जैसे मैंने अभी बताया था कि ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जो आपको यहाँ पे आके अप्लाई करना है। सो, इसकी भी वेबसाइट मैंने इंक्लूड कर दी है, आपको जाके बहुत ही अच्छे से देखना है कौन-कौन सी पार्टनर्ड यूनिवर्सिटी है एंड कौन-कौन सी पार्टनर्ड कंट्रीज़ हैं। तो जिस भी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे होगे, अगर उसके अंदर इरास्मस प्रोग्राम होगा तो आप इस एक्सचेंज स्टूडेंट प्रोग्राम में अप्लाई करके दूसरी कंट्री में जाके पढ़ सकते हैं। वैसी एक थर्ड स्कॉलरशिप है जिसका नाम है डॉयचलैंड स्टाइपेंडियम। अब मैं भी प्रोनाउंस मैं अच्छे से नहीं कर रही होंगी। सो, इस स्कॉलरशिप का ये कॉन्सेप्ट है कि जब आप इसमें अप्लाई करते हो तो आपको जो ग्रांट मिलता है वो 300 यूरोज़ मिलता है, जिसमें 150 जो है यहाँ की फेडरल गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है और 150 यूरो कोई प्राइवेट स्पॉन्सर इंक्लूड करता है। तो स्टूडेंट को 300 यूरोज़ पर मंथ का स्टाइपेंड मिलता है। और ये जितने भी स्टाइपेंड मैं बता रही हूँ, ये ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल एंड तक मिलेंगे आपके स्टडीज़ तक, ये डिफ़र करता है और कई बार मिनिमम आपको दो महीने के लिए मिलेगा, दो सेमेस्टर के लिए, और कई बार आप क्या पता ऐसे सेलेक्ट हो जाते हो कि आपको पूरे प्रोग्राम के लिए स्टाइपेंड मिलता है। तो ऐसे आपकी पूरी स्टडीज़ जो है 300 यूरोस पर मंथ स्टाइपेंड आपको मिलेगा एंड then आप उसको यूज़ करके अपना कॉस्ट ऑफ लिविंग मेंटेन कर सकते हैं। वैसे ही मैंने काफ़ी सारी स्कॉलरशिप इंक्लूड कर रखी है, मैं कुछ कुछ के नाम बता देती हूँ अब, जैसे Heinrich Boll foundation scholarship, Konrad Adenauer foundation scholarship, Mawista scholarship. ये स्कॉलरशिप मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी क्योंकि ये उन लोगों के लिए जिनके पास कोई चाइल्ड है। तो any student who has a child and he wants to study abroad, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है एंड then उसको इस कैटेगरी में अगर वो एलिजिबल है तो उसको स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस हैं। वैसी कुछ स्कॉलरशिप है Friedrich Ebert Stiftung scholarship, Marie Curie international incoming student fellowship IIF। तो ऐसी बहुत सारी लिस्ट है, आप वहाँ पे जाइए, उनकी इंडिविजुअल आप वेबसाइट ओपन कीजिए, उसके बारे में पढ़िए कि ये आपके लिए बैचलर्स के लिए सूटेबल है, मास्टर्स के लिए सूटेबल है, पीएचडी के लिए सूटेबल है, या फिर पीएचडी के बाद जो आई थिंक पोस्ट डॉक करते हैं उसके लिए सूटेबल है या नहीं है। एंड लास्ट में यूनिवर्सिटी स्पेसिफिक स्कॉलरशिप होती है, तो उसकी भी लिस्ट मैंने एक अलग से सेक्शन बना के डाली है, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप अप्लाई कर रहे होगे तो ऑब्वियसली गुड ग्रेड्स तो काम आएंगे ही, और ऐसे आप डीमोटिवेट मत होना कि आपका जैसे कई बार बहुत कंपटीशन हाई होता है और आपके अच्छे ग्रेड्स भी होते हैं, बट आप सोचते हो कि ऑलरेडी इतने स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं, क्या पता आपको मिलेगी नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी तो बुरा लगेगा, बट नहीं, थोड़ा ऐसे पॉजिटिवली आपको सोच के ऑप्टिमिस्टिकली अप्लाई करना है एंड then result का वेट करना है। मिलती है तो ठीक है, नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं, बट अप्लाई ज़रूर करिएगा अगर आपको पता है कि आपके ग्रेड्स अच्छे हैं एंड आपके अंदर कुछ एक पॉजिटिव स्पार्क है, जिसको मैं क्या बोलूँगी कि आप बहुत ही एक्टिव हो और नेटवर्किंग में आप काफ़ी एक्टिव हो, सोशल हो और कई सारे आपके अचीवमेंट्स हैं जिसको आप ऐसे दिखा सकते हो कि आप जब आप बैचलर्स कर रहे थे तो आपने ये किया, आपके अंदर ये क्वालिटीज़ हैं, लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं या फिर ये स्किल्स हैं, तो ये चीज़ें काफ़ी आपको हेल्प करेंगी। और एक टिप और ये दे सकती हूँ कि जब आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करो तो ऑब्वियसली आपके ग्रेड्स तो देखे जाएंगे, बट आपको ये भी ऐसा नहीं शो करना है कि आप अगर फॉर एग्जांपल लोन लेके आ रहे हैं तो आपको स्कॉलरशिप चाहिए अपने आपके लोन को चुकाने के लिए। ऐसा फिनेंशियली आपको वीक नहीं पोर्ट्रे करना है, जो कि मुझे लगता है मैंने कई जगह पढ़ा। तो ऐसे थोड़ा नीडी वाली टोन में अपना जो भी मोटिवेशन लेटर है वो मत लिखिएगा और अपने स्किल्स एंड अचीवमेंट पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। सो, इसी के साथ हम थर्ड पॉइंट पे आ गए हैं जो कि इसके अंदर एक कैच है। तो जो अभी आप बहुत सुनते होंगे कि Germany में एजुकेशन फ्री है, तो इसको आप ऐसे पोर्ट्रे कर सकते हैं कि कैसे फ्री की जाए एजुकेशन। पहले आपको पैसे अरेंज करने हैं, जैसे आपको ब्लॉक अकाउंट के पैसे अरेंज करने हैं, देन जब आप Germany में आ जाओगे तो आपको पार्ट टाइम जॉब करनी है, उस पार्ट टाइम जॉब से आपको अपनी कॉस्ट ऑफ लिविंग मेंटेन करनी है, एंड देन जब कॉस्ट ऑफ लिविंग आप उससे मेंटेन करोगे तो आपके पास ये भी चांसेस है कि अगर आपकी पार्ट टाइम जॉब अच्छी लगी है तो आप सेविंग्स भी कर पाओगे। तो इसका रिजल्ट ये होता है कि जैसी आपकी स्टडीज़ ख़त्म होती है, फॉर एग्जांपल बैचलर्स या मास्टर्स, तो आपके पास काफ़ी सेविंग्स भी हो जाती है। तो इसी को जो ये कैच है, इसी को लोग बोलते हैं कि फ्री एजुकेशन, क्योंकि जो आप पैसे लेकर आए थे ब्लॉक अकाउंट में वो आपने यूज़ नहीं किए, अगर थोड़े बहुत यूज़ भी किए तो पार्ट टाइम से जो अर्न किए उससे उसको कंपनसेट किया, एंड देन ओवरऑल आपने सेव किया, जिससे कि आपकी स्टडीज़ फ्री हो गई। क्योंकि obviously most of the पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में ट्यूशन फीस फ्री होती है। अगर उन यूनिवर्सिटीज़ के कोर्सेज में आपका एडमिशन हो जाता है तो बस सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन देना है and cost of living maintain करनी है। कॉस्ट ऑफ लिविंग मेंटेन करने के लिए आप पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो। हाँ, पार्ट टाइम जॉब के साथ ये प्रॉब्लम ज़रूर हो जाती है क्योंकि स्टडीज़ भी मेंटेन करनी है, एग्जाम्स भी देने हैं एंड then job भी करनी है, तो वो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। तो ऐसा नहीं है कि ये पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल हो सकता है अगर आप प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करते हो, आप काफ़ी डेडिकेटेड हो। तो मैं किसी को ऐसे डीमोटिवेट नहीं कर रही हूँ, इट्स पॉसिबल और स्टूडेंट्स करते हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि ब्लॉक अकाउंट क्या होता है, जैसे कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है जर्मन स्टूडेंट वीज़ा के लिए कि यहाँ की गवर्नमेंट आपको एक्सपेक्ट करती है कि आप अपने कि आपकी फिनेंशियल सिचुएशन काफ़ी स्टेबल है और आपके यहाँ पे Germany आने के पहले ही वो एक साल का पैसा आपसे जमा करवा देती है, यहाँ के ब्लॉक अकाउंट में ब्लॉक करा देती है, जो कि है 11,208 यूरोस, जिसमें से पर महीने आप सिर्फ 935 या 934 यूरोस ही मैक्स निकाल सकते हैं एंड उसी में ही आपको अपना मंथली बजट चलाना होता है। तो इस ब्लॉक अकाउंट के लिए आपको अपना वीज़ा अप्लाई करने से पहले इसे इंडिया में ओपन कराना होता है। अब ये ओपन कहाँ कराया जा सकता है, ये सेफ़ है कि नहीं है, तो इसके लिए मैं आपको कोरेकल का ब्लॉक अकाउंट सजेस्ट कर सकती हूँ, जिसमें अगर आप बैचलर्स या मास्टर्स के लिए आ रहे हैं तो आप कोरेकल प्राइम जो प्रोडक्ट है उसको देख सकते हैं, उसमें आपको ब्लॉक अकाउंट मिलेगा। Block account in the sense कि आपको अपने पैसे जमा कराने हैं, वो आपके लिए ब्लॉक अकाउंट ओपन करेंगे, बाकी सारी चीज़ें का टेक केयर करेंगे। जब आप Germany में आओगे तो उसको आप ओपन करा सकते हैं एंड then आप वो पैसे यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि एक नेक्स्ट रिक्वायरमेंट होती है ट्रैवल हेल्थ इंश्योरेंस की। तो Germany आने से पहले, फ्लाई करने से पहले, इवन वीज़ा अप्लाई करने से पहले आपके पास एक ट्रैवल हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए। तो उसके लिए आपको फ्री ट्रैवल हेल्थ इंश्योरेंस मिलता है एंड then इसके साथ आपको मिलता है एन ऑप्शन चूज़ करने का अपना हेल्थ केयर इंश्योरेंस कंपनी, जो कि Germany में आप कौन सी लेना चाहते हैं। जैसे कुछ पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज का मैं आपको नाम बताऊंगी, A O K, T K and Barmer. तो इनमें से आप कंपेयर कर सकते हैं कि आपको कौन सा सूटेबल लग रहा है आपके लिए। एंड then कोरेकल के थ्रू आप ये भी बुक कर सकते हैं कि आपको आगे चल के Germany में कौन सा हेल्थ केयर कंपनी के साथ इंश्योरेंस लेना है। ब्लॉक अकाउंट के ऊपर अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए मेरे से, मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूंगी। एंड हाँ, अगर आपको लगता है कि आप पार्ट टाइम जॉब से ही मेंटेन कर सकते हैं तो आप अपना ब्लॉक अकाउंट खर्चा मत करिएगा, जो पार्ट टाइम से अर्न कर रहे हैं आप उसी में आप यूज़ करने की कोशिश कीजिएगा, उससे आप अपनी बजटिंग कर सकते हैं एंड अपना ब्लॉक अकाउंट वाले पैसे भी सेव कर सकते हैं। सो आई होप जो मैंने लिस्ट स्कॉलरशिप की डाली है उसको जब आप गो थ्रू करोगे तो आपके लिए आपके सब्जेक्ट रिलेटेड आपको स्कॉलरशिप मिले एंड आप उसमें अप्लाई करना, तो फिर उसकी डेडलाइन ध्यान में रखिएगा कि आपको कब से कब के कि आपको किस डेट से पहले अप्लाई करना है। एंड काफ़ी सारी स्कॉलरशिप है Germany में, तो आप इंडिविजुअली भी देख सकते हैं, क्या पता जो मेरी लिस्ट है उसमें कुछ यूनिवर्सिटीज़ मिसिंग हो, कुछ स्कॉलरशिप मिसिंग हो। तो मैंने तो अपनी बेस्ट रिसर्च करके इसको इंक्लूड किया है, बट आप इनके अलावा भी देखिएगा, रेफ़र कीजिएगा कि और क्या-क्या ऑप्शंस हैं आपके लिए। बाकी आई होप ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको थोड़ी हेल्प करेगी स्कॉलरशिप ढूंढने में। और ये वीडियो कैसी लगी मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा। See you in next vlog, bye.